Hello guys, welcome back to my YouTube channel. आज हम बात करने वाले हैं Vital Signs के बारे में कि Vital Signs नॉर्मली कितना रहना चाहिए, जो हमारे बॉडी के मोस्ट बेसिक फंक्शंस हैं, जैसे कि हमारे बॉडी का temperature, blood pressure, respiratory rate, pulse rate, ये सब नॉर्मली कितना रहना चाहिए और अगर बढ़ रहा है तो इन सब में क्या क्या कर सकते हैं, हम किस चीज़ से वो चेक करेंगे, इसी को हम डिटेल में डिस्क्राइब करेंगे। तो वीडियो के अंत तक बने रहें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर सकते हैं, बेल आइकन प्रेस कर सकते हैं ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें आप तक नोटिफिकेशन जरूर पहुंचे। चलिए तो हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बॉडी के Temperature के बारे में बात करें तो बॉडी का Temperature एक हमारी बॉडी का एक मोस्ट बेसिक फंक्शंस होता है, जो हमारे बॉडी का Temperature होता है। तो हमारे बॉडी का Temperature नॉर्मली 37 डिग्री सेल्सियस होता है और 98.6 फ़ारेनहाइट में होता है। और हमारे बाहर का एनवायरनमेंट कितना भी रहे ऊपर नीचे होता रहेगा, लेकिन हमारे बॉडी का सामान्यतः अप्रॉक्स रहना चाहिए और सामान्यतः एक डिग्री का बदलाव होता रहता है। अगर हमारे बॉडी का Temperature 100 से ऊपर चला जाए तब हमें डॉक्टर को दिखाना चाहिए और हमारा पंचानवे से अगर नीचे आ जाए तब हमें डॉक्टर को से संपर्क करना चाहिए। वहीं हम इसके चेक के बारे में बात करें तो हमारा ओरली हम चेक कर सकते हैं, रेक्टली चेक कर सकते हैं और एक्सिलरी चेक कर सकते हैं, जो हम थर्मामीटर से हम चेक करते हैं। हम Pulse Rate के बारे में कि हमारी Pulse Rate kya hoti hai. तो हमारे बॉडी के अंदर जब हमारा हार्ट पंपिंग करता है तब हमें यहाँ फील होती है, जो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं हार्ट से जुड़ी हुई हमारी ध्वनियाँ जो निकली हैं, ध्वनियों से हम चेक कर सकते हैं। यहाँ ज़्यादातर ही अल्ना और रेडियल से यहाँ चेक की जाती है और आप देख पा रहे हैं यहाँ से टेम्पोरली भी चेक कर सकते हैं और कार्टोडिक, ब्रैंकियल, यहाँ हर जगह से फीमोरियल, यहाँ से सबसे चेक कर सकते हैं आप। और हम नॉर्मली की बात करें तो 60 से लेके एक, एक सौ माने हंड्रेड के बीच में है रहती है। और अप्रॉक्स की बात करें तो 72 ब्रीथ पर मिनट की स्पीड से चलती है। और एक्सरसाइज या सम इलनेस, मतलब आप किसी आप एक्सरसाइज कर रहे हैं या कोई बीमारी है आपको तो उस कारण से भी आपकी ऊपर नीचे हो सकती है और यह ऑक्सीमीटर से नापी जाती है। और बात करें हम Respiratory Rate के बारे में, जो कि हम सांस लेते हैं और सांस छोड़ते हैं, यानी ऑक्सीजन हम जब लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं तो उस प्रोसेस को हम Respiratory Rate बोलते हैं, जो हम बारह से लेकर बीस के समथिंग में हम करते हैं। अप्रॉक्स मान के चलिए सोलह ब्रीथ पर मिनट की स्पीड से हम करते हैं, लंग्स से अपनी सांस छोड़ते हैं और लेते हैं। और यह एक्सरसाइज और किसी बीमारी में यह ऊपर नीचे हो जाती है और यह जब बढ़ जाती है तब हमें अस्थमा जैसी कंडीशन हमें देखने को मिल सकती है। तो बात करते हैं Blood pressure के बारे में। तो Blood pressure ये होता है नॉर्मली जो दो प्रकार का होता है, सिस्टोलिक और डायस्टोलिक। सिस्टोलिक वो होता है जब हमारा हार्ट पंपिंग करता है तब वो हमारे हार्ट जब वो सिकुड़ता है और प्रेशर छोड़ता है तो सिस्टोलिक होता है, और जो प्रेशर वापस रिलीफ होता है उसे हम डायस्टोलिक कहते हैं। तो सिस्टोलिक हमारा one twenty by one twenty by eighty M M H G रहता है और डायस्टोलिक eighty M M H G रहता है नॉर्मली। और यह जब बढ़ जाता है या कम हो जाता है तो उस कंडीशन में आप ए, मान के चलिए 140 से लेके 90 के बीच में अगर हो गया है तब आपका बढ़ गया है और आपको मेडिसिन लेने की ज़रूरत है, डॉक्टर से कंसल्ट करने की ज़रूरत है। इसे हम हाइपरटेंशन कहते हैं। और अगर हमारा 90 से लेके 60 के बीच में अगर हो गया है, जो कि हमारा हाइपोटेंशन हो जाता है, जब हमारा कम हो जाता है, तब भी हमें डॉक्टर से सलाह लेने की ज़रूरत होती है। और हमारे शरीर में को स्पिग्मोमैनोमीटर से नापते हैं, जो कि आप यहाँ इमेज में देख पा रहे हैं। आजकल डिजिटली आ गए हैं, तो इन सबसे हम नापते हैं। तो आशा करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, कोई भी डाउट हो कमेंट करें, और ऐसे ही वीडियो से जुड़ने के लिए हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।